अजब बिहार की गजब कहानी। दोस्तों, आपने गाड़ी पलटते हुए ज़रूर सुना होगा, लेकिन आपने ये नहीं सुना होगा कि इतनी जल्दी सरकार कोई पलट जाती हो। जी हाँ, आज मैं बात करने जा रहा हूँ बिहार से रिलेटेड। बिहार में पहले nitish Kumar मुख्यमंत्री थे और वो मुख्यमंत्री बने थे राजद के सपोर्ट से। जो nitish Kumar का पार्टी है उस पार्टी का नाम है जेडीयू, जनता दल यूनाइटेड। और जो lalu प्रसाद यादव की पार्टी है उस पार्टी का नाम है राजद, राष्ट्रीय जनता दल। तो nitish Kumar की जो खुद की पार्टी है, मतलब बिहार में कहानी ऐसी है कि वहाँ तीन पार्टियाँ हैं और तीनों के पास पूर्ण बहुमत के बराबर आंकड़ा नहीं है। पहली पार्टी है राजद, जिसके पास सबसे ज़्यादा सीट है। दूसरे नंबर पर आती है bjp और तीसरे नंबर पर आती है जेडीयू। उसके बाद अन्य छोटी पार्टियां हैं जो दो चार सीटें हैं उनकी। लेकिन ये दो बड़ी पार्टी होते हुए भी एक इंसान बीच में रह के सबसे कम सीट लेते हुए लगातार नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री का शपथ लेना, ये बहुत बड़ी चीज़ है। तो nitish Kumar पहले राजद और जेडीयू के साथ मिलकर सरकार चला रहे थे। अब वही nitish Kumar आज फिर शपथ ले रहे हैं नई सरकार के, जो कि अब भारतीय जनता पार्टी भाजपा और उनका खुद का पार्टी, अभी दोनों लोग मिलकर सरकार चलाएंगे। बिहार के नए उप मुख्यमंत्री देखने को मिल जाएगा। पहले tejasvi प्रसाद यादव बिहार के मुख्यमंत्री थे, अब वाकई उनको इस्तीफा ही देना पड़ा। तो अब क्या होता है आगे की कहानी मैं आपको बता दूं कि जब एक अलायंस बना था, bjp के अगेंस्ट एक अलायंस बना था, अलग-अलग पार्टियों का समूह बना था, जिसमें अरविंद केजरीवाल की पार्टी थी, ममता बनर्जी की पार्टी थी, इवन बहुत सारी देश की जितनी भी छोटी-छोटी पार्टियां थी सब अखिलेश यादव की पार्टी थी, ये सब मिलके एक ग्रुप बना था, जिस ग्रुप को इंडिया अलायंस या इंडिया भी कहा जाता था, जिसका कहीं ना कहीं वोट शेयरिंग 38% तक था और जो bjp का वोट शेयरिंग था ये 37% तक था। तो bjp के इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा डर था कि यदि ये अलायंस सक्सेसफुल हुआ तो कहीं ना कहीं इनका बात बिगड़ सकता है। और वो पहले इंसान थे nitish Kumar जिन्होंने इस चीज़ का पहल करा है, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके जहन में ये बात ज़रूर रहती है कि उनको भारत का प्रधानमंत्री बनना है, इसलिए उन्होंने एक विपक्ष में एक पार्टी बनाया और जिसका खुद पीएम चेहरा बनना चाहते थे। लेकिन पिछले डेढ़ दो महीने में ये फाइनल नहीं हो पाया कि इस अलायंस का जो पीएम कैंडिडेट है ये कौन होगा। अब इस चीज़ को देखते हुए और समय को भांपते हुए इन्होंने डिसाइड करा है कि अब वो bjp के साथ जाएंगे। अब क्या रीज़न हो सकता है, अब ये रीज़न तो खैर वहीं लोग जानेंगे जो बंद कमरे में बातें कर रहे होंगे। बाहर तो बस एक ही चीज़ आ रही है कि बहुत ही एक फेमस वर्ड उनके लिए यूज करा जाता है, पलटू चाचा। अब ये जो पलटू वर्ड है ये कहीं ना कहीं ऐसा नहीं कि एक ही इंसान है जो सिर्फ पलट रहे हैं, ऐसे बहुत बार हो रखा है। आप पूरा हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, ज्योतिरादित्य सिंधिया एक पार्टी से दूसरे पार्टी में आए, सम्राट चौधरी एक पार्टी से दूसरे पार्टी में आए, काफ़ी सारे लोग पार्टी बदलते रहते हैं, इसमें कोई नई बात नहीं है। लेकिन nitish Kumar के पार्टी वालों को ये कहना है कि भाई पार्टी तो कि पलट तो और लोग रहे हैं, वो तो लगातार सीएम है, उन वो तो नवी बार मुख्यमंत्री का शपथ ले रहे हैं, तो पलट तो कोई और आ रहा और रहा है। अलग अलग पार्टियां हैं जो पलट रही है, ये तो अभी भी स्थिर है। और इनकी तो जो अपनी कुर्सी का मोह है बिल्कुल फेविकोल की तरह चिपका हुआ है, ये कुर्सी छोड़ ही नहीं पा रहे हैं, तो पलटने के बाद तो इन पे नहीं फिट बैठता। लेकिन यार मतलब समझ से परे होती है चीज़ें कि राजनीति में कैसे ये संभव हो जाता है कि जो आपके विपक्ष है कल आप उसके साथ हो जाते हैं, और यहाँ नॉर्मल इंसान एक दूसरे से मुंह फुला के बैठे होते हैं। हमें सीखने चाहिए इन नेताओं से, यहाँ कोई एक दूसरे का दोस्त है ना ही दुश्मन है, ये सब कुछ मौका और अपॉर्चुनिटी की तलाश है। तो आपका क्या राय है इस टॉपिक पे, आप प्लीज़ कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।